Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बची हुई ऊन से woollen socks बनाकर तैयार करेंगे। दस नंबर की सिलाई में हमने अड़तालीस फंदे डाल लिए हैं, यानी कि फोर्टी एट फंदे डालकर उनको अपनी तरफ को इस तरह से उल्टा उल्टा बुन लें। इस तरह से हम हर फंदे को उल्टा बुनेंगे। पूरी सिलाई को बुनने के बाद हम उल्टी सिलाई में भी इसी तरह से उल्टा उल्टा करके बुनेंगे। हमारे पास बची हुई ऊन रखी हुई थी, उसी से हम socks बनाकर तैयार करेंगे। ये socks छः सात नंबर के लिए फिट बैठ जाएंगे। पूरी सिलाई को हम इसी तरह से उल्टा उल्टा करके उतारेंगे। पूरी सिलाई को इसी तरह से बुन ले। उल्टी सिलाई में हम फिर फंदे अपनी तरफ को उल्टा उल्टा ही बुनेंगे। पूरी सिलाई हम इसी तरह से बुनकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से हम ये जो लाइनें हैं दस लाइन बनाएंगे, यानी कि बीस सिलाई करने के बाद दस लाइनें बनकर तैयार हो जाएंगी। बीस सिलाई कर ले। आप अपने पैर के हिसाब से एक दो सिलाई कम ज़्यादा कर सकते हैं। इस तरह से हमने दस सिलाइयाँ बीस सिलाइयाँ बुन ली है और दस धारियाँ हैं। एक और हम इसी तरह से पीस बनाकर तैयार करेंगे। अब हम दोनों को इस तरह से जोड़ देंगे। अंगूठा बनाने के लिए हम इन्हें आपस में जोड़ेंगे। अब हम पूरी सिलाई को फिर उल्टा उल्टा करके बुन लेंगे और इसमें दूसरा पीस भी हम जोड़ेंगे। इस तरह से बुनते हुए हम आगे बढ़ेंगे। अब हम आखिरी में फंदे हमने बुन लिए है, पूरी सिलाई बुनकर तैयार कर ली है। अब हम दूसरा पीस भी इसी में जोड़ देंगे। उसमें भी हमने दस लाइन बनाकर तैयार कर लिया। दोनों पीस एक बराबर बनाएं। इस तरह से इनको आपस में जोड़ते हुए बुन लें। एक ऊन को काट दें। इस तरह से हम ऊन को काट देंगे और इसको अलग रख देंगे। इसमें गांठ लगा देंगे। इस तरह से बुनते हुए हम पूरी सिलाई को बुनेंगे। पूरी सिलाई बुनने के बाद सब फंदों को हम इसी तरह से जोड़ते हुए बुनेंगे। पूरी सिलाई हमने बुन ली है। अब हम इसमें सफ़ेद ऊन जोड़ेंगे। दूसरे कलर की मैं सफ़ेद जोड़ दूंगी, आपके पास जो भी कलर हो आप उसकी ऊन इसमें जोड़ दें। हम इसको दो कलर से बनाकर तैयार करेंगे। ग्रीन ऊन को काट कर अलग कर ले। वाइट से हम एक लाइन तैयार करेंगे। उल्टा उल्टा ही बुने। जब भी आप दूसरे ऊन जोड़े तो उसको उल्टा उल्टा बुनकर उतार ले। पूरी सिलाई को हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। इस तरह से बुनते हुए हम पूरी सिलाई को हमने बिन लिया है। अब हम दो फंदे सीधे, एक फंदे को उतारेंगे, दूसरा सीधा बुन लेंगे। दो फंदे सीधे, ऊन आगे, दो फंदे उल्टे, ऊन पीछे, दो फंदे सीधे, फिर ऊन आगे, फिर दो फंदे उल्टे, फिर ऊन पीछे करके दो फंदे सीधे बुन लेंगे। पूरी सिलाई को हम इसी तरह बुन लेंगे। हमने ये सोलह सिलाई बुनकर तैयार कर ली हैं। आप इससे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, वो पैर के हिसाब से। आपका पैर पतला है तो दो तीन सिलाई आप कम कर ले। अब हम सीधे फंदों का एक फंदा बना लेंगे, दो का एक, और उल्टे फंदों पर उल्टे फंदों पर भी हम दो का एक कर लेंगे। ऊन पीछे करेंगे, सीधे फंदों का दो का एक कर लेंगे। टाइट फंदे हो गए हैं, इनको ढीला ढीला ही आप बुने। इस तरह से दोनों फंदों में से ऊन निकाल कर दो का एक करेंगे, फिर हम ऊन आगे करेंगे, फिर उल्टे पे उल्टा और सीधे पे सीधा फंदा घटाते हुए हम इस लाइन को पूरा कर लेंगे। सीधे बुनने के बाद ऊन पीछे करें, उल्टा बुने। इस तरह से हमने सीधा बुन लिया है। फिर उनको हम आगे ले आएंगे, फिर उल्टे बुनेंगे। इस तरह से हमने आधे फंदे कर लिए हैं। फंदे घटकर आधे हो गए हैं। अब हम इसमें ग्रीन कलर की ऊन जोड़ लेंगे और जो पैर में आएगा उसको हम हरे कलर का बॉर्डर बनाकर तैयार करेंगे। उल्टे पर हम उल्टा बुनेंगे और सीधे पर सीधा एक सिलाई हम उल्टी बुन लेंगे, क्योंकि ऊन जोड़ते समय एक सिलाई उल्टी बुन लें तो उससे सफाई ज़्यादा आती है। इस तरह से पूरी सिलाई को बुनने के बाद हम एक फंदा सीधा, ऊन आगे, एक फंदा उल्टा, ऊन पीछे, एक फंदा सीधा, ऊन आगे, एक फंदा उल्टा। इस तरह से हम पूरी सिलाई को बुन लेंगे और इस तरह से हम आठ सिलाई बनाकर तैयार करेंगे। अगर आपको मेरे socks पसंद आए, आप like करें, share करें और चैनल पर नए हैं तो Subscribe करें। अब हमने आठ सिलाई बनाकर तैयार कर ली है। अब हम फंदों को घटाएंगे, दो का एक करेंगे। आप जिस तरह से फंदे घटाते उस तरह से घटा ले। अगले फंदे को बुनेंगे, पिछले को इसके ऊपर से उतार देंगे। इस तरह से घटाते हुए हम पूरी सिलाई को बना लेंगे। पूरे फंदे घट जाने के बाद कुछ इस तरह से ये बनकर तैयार हो जाएगा। जो ये हमने आगे दो पीस जोड़े थे, ये अंगूठे और उंगलियों के लिए बन जाएगा। इस तरह से हम इसको डबल करके इस साइड से सील देंगे। हरे फंदों को हरी ऊन से और सफ़ेद को सफ़ेद से जोड़ते हुए इस तरह से चलेंगे और फिर नीचे से जोड़ देंगे। उतना पार्ट हम रख लेंगे जितने में ये अंगूठा बनकर तैयार होगा। इस तरह से दोनों तरफ से हम इसी तरह से मोड़कर सिलाई कर लेंगे। कुछ इस तरह से बनकर सिलकर लगेगा। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। इसको डबल करें, पीछे का हिस्सा आपस में जोड़ दें। हरी ऊन से हरा और सफ़ेद ऊन से सफ़ेद जोड़कर तैयार कर लें। इस तरह से सीलते हुए हम एडी के यहाँ पर पहुँचेंगे। यहाँ पर एडी बनाई जाएगी। फिर हम नीचे से सीलते हुए इसको पूरा करेंगे और फिर हम इसका अंगूठा बनाएंगे। इतना हम बिना सिलाई करे छोड़ देंगे और इसको हम इस तरह से कॉर्नर से मोड़कर इस तरह से सी लेंगे। इधर का इधर, उधर का उधर। एक तरफ अंगूठा बन जाएगा और एक तरफ उंगलियों के लिए। इस तरह से जोड़ते हुए सिलाई करें।
हम बीच में से सिलाई कर रहे हैं इस तरह से पूरा सील कर दूसरी तरफ से भी हम इसी तरह से सील लेंगे। इस तरह से हम woollen socks बनाकर तैयार कर लेंगे। ये छः सात नंबर का woollen socks लेडीज के लिए हमने बनाया है। हमने सिलाई पूरी कर ली है। ये कुछ इस तरह से बनकर तैयार होगा। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। सीधा करके आप अपने पैर में इसको डाल कर देखें, ये एकदम फिट आएगा। अगर आपका पैर पतला है तो आप दो तीन सिलाई वाइट कलर में कम कर लें। ये मोजे कुछ इस तरह से बनकर तैयार होंगे। woollen socks बनकर तैयार हो गए हैं।